नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिटेल में खबर करेंगे India versus West Indies first ODI 2022 का जो मैच खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों देखिए, इंडिया की टीम की तरफ से फिर से जो इनके स्टार प्लेयर हैं वो आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे, जैसे कि रोहित शर्मा हो गए, विराट कोहली हो गए, ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या, जसप्रीत बुमराह, ये जो सारे प्लेयर्स हैं ये इस वाले मैच, इस वाली सीरीज के लिए मिस रहेंगे। तो कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाले हैं इस वाले मैच में, पूरा डेप्थ के साथ पॉइंट टू पॉइंट एनालिसिस करेंगे दोस्तों, जिसके बेस पे आप अपनी खुद की स्मॉल लीग और जीएल के कॉम्बिनेशन बना के अच्छी खासी विनिंग कर सकते हो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात बता दूं दोस्तों कि फाइनल टीम है वो आपको मिलेगा Telegram channel में। ये अपना Telegram channel है, यहाँ पे ज्वाइन होने के लिए करना क्या है कि सीधे नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जाना है, जहां पे आपको एक लिंक मिलेगा ब्लू कलर का। उस ब्लू कलर के लिंक पे क्लिक करके आप Telegram channel से ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल स्मॉल लीग का टीम, जीएल के कॉम्बिनेशन और फाइनल पिच रिपोर्ट जिस पे आपका पूरा विनिंग डिपेंड करेगा, वो सब सारी चीजें आपको यहां पे मिल जाएंगी। एनालिसिस सेक्शन में आते हैं तो दोस्तों देखिए, मैच जो है वो खेला जाएगा क्वींस पार्क ओवल ट्रिनिडैड में और शाम के सात बजे मैच स्टार्ट होने वाला है दोस्तों। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं तो लास्ट के जो तीन मैचेस खेले गए उसके बेस पे हम अपनी पिच रिपोर्ट डिसाइड करें तो देखिए लास्ट जो मैच है यहाँ पे 2019 में खेला गया था 14 अगस्त को, वेस्ट इंडीज ने 240 किया था और ये इंडिया वेस्ट इंडीज की सीरीज का मैच खेला गया था। इंडिया ने चेस डाउन कर लिया था ईजिली, यहाँ पे चार विकेट स्पिनर्स को मिले थे, छह विकेट पेसर बॉलर निकाल के गए। सेकंड लास्ट मैच देखिए 11 अगस्त को हुआ था, दो किया था इंडिया ने फर्स्ट बैट करते हुए, वेस्ट इंडीज का टीम प्रेशर मान गया था और ऑल आउट हो गया था 210 रन पे। यहाँ पे चार स्पिनर्स ने और 12 विकेटें पेसर बॉलर निकाल के गए थे। और थर्ड लास्ट मैच जो हुआ था वो इंडिया ने 310 किया था पहले बैटिंग करते हुए, फिर से यहाँ पे वेस्ट इंडीज वो चेज नहीं कर पाए और 205 पे छह आउट हुए थे इनके, पांच विकेट स्पिनर्स को, जबकि छह विकेट यहाँ पे पेसर बॉलर निकाल के गए थे। टोटल तेरह विकेट तो देखिए तीनों मैच में स्पिनर्स ने निकाली हैं और 24 विकेट हैं वो पेसर बॉलर निकाल के गए। तो रीजन क्या है दोस्तों, किस तरह से विकेटें गिरी हैं देखिए यहाँ पे स्पिनर्स को इतनी ज़्यादा विकेटें नहीं मिलती हैं, लेकिन किस सिचुएशन में मिलती हैं कि मान लीजिए इंडिया फर्स्ट इनिंग में बैटिंग कर रहा है और 300 के लगभग का स्कोर बोर्ड पे लगा देता है, तो वेस्ट इंडीज क्या करेगा, आते ही हार्ड हिटिंग करना चाहेगा। हिटिंग करने के चक्कर में जो स्पिन गेंदबाज है, चाहे उनको भले इतना मदद पिच से ना मिलता हो, लेकिन उनको हिटिंग करने जाएंगे तो मिस आउट होंगे, वहां पे अच्छे खासे विकेट हैं वो स्पिन बॉलर्स भी आपको निकाल के देंगे। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिए। तो खास करके इंडिया के जो स्पिनर्स हैं जैसे रविंद्र जडेजा, युजवेंद्र चहल, वो आपकी टीम में बढ़िया पिक रहेंगे और जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन भी उनको ट्राई कर सकते हो, खास करके यूजी चहल को अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग करता है तब। इसके अलावा देखिए पेसर गेंदबाज और जो बैट्समैन है उनको थोड़ा बहुत इक्वल एक्स्ट्रा एडवांटेज यहाँ पे दोनों को रहने वाला है।
तो ये तो हो गया पिच रिपोर्ट दोस्तों। आप ना कुल मिला के यहाँ पे बैलेंस विकेट मान के चल सकते हो इसको, जहाँ पे लगभग 280 या 300 के लगभग रन स्कोरिंग दिखेगा अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करता है तो। और विकेटें भी दोनों टीमों की तरफ से देखो तो पेसर गेंदबाज 6-7 विकेटें निकालते हुए दिखेंगे और वहीं जो स्पिन गेंदबाज है वो 3 से 4 विकेट आपको निकालते हुए दिखेंगे। पिच को पिच को लेकर फाइनल मेरे को कोई न्यूज़ मिलता है तो वो आपको टेलीग्राम चैनल में दे दिया जाएगा। नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इसीलिए बोलता हूँ जाके ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल, बिल्कुल फ्री रहेगा भाई। तो सबसे पहले इंडिया की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन देख लेते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे कंफ्यूजन रहेगा कि ओपन करने कौन सा प्लेयर आएगा। देखिए शुभमन गिल ओपनर बल्लेबाज है, ईशान किशन ओपनर बल्लेबाज है, जबकि यहाँ पे एक चीज और है कि दोनों प्लेयर्स अगर एक साथ खेलते हैं तो फिर ओपन कौन करेगा। मैंने अभी के लिए शुभमन गिल को ओपन मेंशन किया हुआ है क्योंकि देखिए ये ना ओडीआई और जो इनके टेस्ट के मैचेज हैं सभी में इन्होंने ओपन किया हुआ है, तो मेरे ख्याल से शुभमन गिल आपको ओपन करते हुए दिखेंगे शिखर धवन के साथ। और नीचे चल के देखिए ईशान किशन और संजू सैमसन में से हो सकता है कि आपको एक प्लेयर खेलता हो मिले, ठीक है। लेकिन फाइनल जो मेरे को लाइनअप मिलेगा आपके साथ टेलीग्राम चैनल में शेयर कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे शिखर धवन टीम की कैप्टनसी करेंगे और जो प्लेयर्स हैं जैसे रोहित शर्मा है वो अवेलेबल नहीं है, जसप्रीत बुमराह नहीं है, विराट कोहली नहीं है, ऋषभ पंत नहीं है, हार्दिक पांड्या नहीं है उस कंडीशन में, ठीक है। तो ऋषभ पंत विदेशी पिचेस पे हमेशा अच्छा करवाते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन की बढ़िया चॉइस रहेगी। शुभमन गिल को आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन ओडीआई मैच तीन ही खेले, वहां पे परफॉर्मेंस बहुत ही खराब इनका देखने को मिला है। लिस्ट ए में 32 का बैटिंग एवरेज है, लेकिन जिस तरह से इनका परफॉर्मेंस दिखा था आईपीएल में उस हिसाब से इनका फॉर्म अच्छा है, तो ट्राई करने की सोच सकते हो एज ए ट्रम्प कार्ड अपनी टीम में। ईशान किशन संजू सैमसन में से जो भी खेलेगा आप अपनी टीम में रख लीजिएगा, दोनों का फॉर्म बेहतर चल रहा है इस टाइम में देखो तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। ओडीआई के तीन मैच खेले, 29 का बैटिंग एवरेज है और संजू सैमसन एक मैच में 46 करवाया था, केवल एक ही मैच इन्होंने अपने करियर में खेला है। श्रीलंका के अगेंस्ट में, वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट में जो 2022 में सीरीज हुई थी वहां पे 28 किया था और श्रीलंका के अगेंस्ट में 59 ईशान किशन ने। इसके बाद देखिए श्रेयस अय्यर आपको दिख जाएंगे। श्रेयस अय्यर आपकी टीम में एक बढ़िया चॉइस रहेंगे। इंग्लैंड में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं दे पाए थे, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम देखोगे वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट में पहले खेले थे वहां पे 80 किया था। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट में बिल्कुल फ्लॉप रहे थे और इंग्लैंड के अगेंस्ट में भी ये फ्लॉप रहे थे। लेकिन आप अपनी टीम में एज ए ट्रम्प कार्ड जरूर से ट्राई कर लीजिएगा, इनके पास एबिलिटी है अच्छा रन स्कोरिंग करने की। इसके बाद आते हैं सूर्य कुमार यादव, एक बढ़िया चॉइस, हमेशा फॉर्म में रहते हैं। इंग्लैंड के अगेंस्ट में ज़्यादा मौका नहीं मिला था, 27 और 16 रन की इनिंग खेल के दी थी, लेकिन आई जो टी ट्वेंटी के मैचेस थे वहां पे ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया था इन्होंने। इसके बाद देखिए नीचे चल के बात करें दोस्तों रविंद्र जडेजा आपको दिखेंगे, ये बढ़िया चॉइस रहेगी, बैटिंग बैकअप रहेगा और यहाँ पे आपको मोस्ट ऑफ द टाइम पूरे कंप्लीट ओवर डालते हुए दिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे स्पिनर्स को जैसे थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल जाएगा अगर प्रेशर वाला सिचुएशन रहेगा उस कंडीशन में, तो एक बढ़िया चॉइस आपकी टीम में। शार्दुल ठाकुर का बैटिंग बैकअप रहेगा। ओवरऑल देखिए इनका 34 का बैटिंग एवरेज है ओडीआई मैचेस में और विकेट टेकिंग भी है, स्लोअर वन का अच्छा खासा इस्तेमाल करते हैं। यूजी चहल एक बढ़िया चॉइस, जीएल में सीवीसी ट्राई करके चलो। नीचे प्रसिद्ध कृष्णा रहेंगे जो डेथ में बॉलिंग डालते हुए दिखेंगे। मोहम्मद सिराज जो कि फर्स्ट मैच खेला था इंग्लैंड के अगेंस्ट में और विनिंग करवाया था, दो विकेट निकाल के दिए थे। इसके बाद देखिए अर्शदीप सिंह और आवेश खान में से आपको एक प्लेयर खेलता हूँ मिलेगा। अर्शदीप खेलेंगे तो डेब्यू करेंगे और आवेश खान है वो भी ओडीआई के डेब्यूटेंट रहेंगे, तो इन दोनों में से एक का डेब्यू तो मेरे ख्याल से कंफर्म रहेगा। ये फिर या फिर या ये हो सकता है दोस्तों कि इंडिया है वो किसी एक्स्ट्रा बैट्समैन के साथ जाना चाहे तो यहाँ पे दोनों को ड्रॉप करके ना फिर नीचे चल के दीपक हुड्डा है, इसको भी आप, इसको भी यहाँ पे खिला सकते हैं। तो अभी के लिए कंफर्म नहीं रहेगा दोस्तों कुछ, लेकिन मेरे ख्याल से अगर दीपक हुड्डा खेलते हैं तो आप अपनी टीम में रख लीजिए। दो ओडीआई मैचेस खेले, 55 रन इन्होंने करवा के दिए थे, एक में नोट आउट भी रहे थे और साथ में पार्ट टाइम बॉलिंग भी डाल लेते हैं, राइट आर्म ऑफ ब्रेक गेंदबाजी डालते हैं, ठीक है। नीचे अक्षर पटेल, ऋतुराज गायकवाड़ मेरे ख्याल से नहीं खेलने चाहिए। ऋतुराज गायकवाड़ खेलते हैं तो ये भी डेब्यूटेंट रहेंगे, तो यहाँ पे एक दो प्लेयर्स का इस वाले मैच में डेब्यू कन्फर्म रहेगा इंडिया की तरफ से, ठीक है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे वेस्ट इंडीज टीम की, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो 500 लाइक का टारगेट है दोस्तों, ये लाइक कर दिया करो भाई, मोटिवेशन मिलता है, इतना सारा मेहनत लगता है, इतना सारा स्टेट्स निकालने में। इस टीम की तरफ से देखिए साई होप टीम के वाइस कैप्टन और काइल मेयर्स आपको ओपन करते हुए दिखेंगे। काइल मेयर्स का बांग्लादेश के अगेंस्ट में इतना अच्छा फॉर्म नहीं रहा था, अदरवाइज इनके पास कैपेबिलिटी है अच्छा रन स्कोरिंग करने की, बड़ा रन स्कोरिंग करने की। साई होप एक बढ़िया चॉइस आपकी टीम में रहेंगे। ये वेस्ट इंडीज टीम की तरफ से सबसे कंसिस्टेंट परफॉर्मर है ओडीआई लॉन्गर फॉर्मेट के, ओडीआई हो चाहे फर्स्ट क्लास क्रिकेट हो, लेकिन बांग्लादेश के अगेंस्ट में ये भी बुरी तरह से फ्लॉप रहे थे। ओडीआई में ओवरऑल देखो तो 51 का बैटिंग एवरेज है, जो आपको वेस्ट इंडीज में किसी भी प्लेयर का मिलने वाला नहीं है। कैप्टन की बढ़िया चॉइस रहेंगे। इसके बाद देखिए समरा ब्रुक्स हैं, दो मैच खेले थे, एक में 33 एक में 5। इनके पास भी एबिलिटी है टिक के बैटिंग करने की। ये हार्ड हिटिंग में ज़्यादा ट्रस्ट करते नहीं है। आपकी टीम में एक बढ़िया चॉइस रहेगी, सिलेक्शन परसेंटेज कम मिलेगा, लेकिन आप अपनी टीम में रख के चलना। नीचे देखिए ब्रैंडन किंग बांग्लादेश के अगेंस्ट में बुरी तरह से फ्लॉप रहे थे, लेकिन हो सकता है कि ब्रैंडन किंग की जगह पे यहाँ पे केसी कार्टी को भी खिलाया जा सकता है, लेकिन पहले ही मैच में मेरे ख्याल से मौका नहीं देंगे। एक दो मैचेज हो जाएंगे तो लास्ट जो मैच रहेगा ना उसमें मौका दे सकते हैं, इनका जो एबिलिटी है वो चेक करने के लिए। अदरवाइज देखिए बांग्लादेश के अगेंस्ट में एक मैच खेला था, वहां पे 33 रन करवा के दिया था और ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी डाल लेते हैं। पाकिस्तान के अगेंस्ट में भी 33 करवाया था, नीदरलैंड के अगेंस्ट में 43 नोट आउट रहे थे। ओवरऑल देखिए इनका 76 का बैटिंग एवरेज है। क्यों है? क्योंकि दो इनिंग्स में बैटिंग है वहां पे ये नोट आउट रही है। इसके बाद निकोलस पूरन है, पर ये भी अब बॉलिंग डालने लग गए हैं। देखिए यहाँ पे 7 ओवर डाल के दिया था, यहाँ पे 2 ओवर डाल के दिया। ये आपकी टीम में एक बढ़िया चॉइस रहेगी। और पीछे लास्ट वाले मैच में इन्होंने विकेट भी निकाल के दिया था, बैटिंग में 73 करवा के दिया था बांग्लादेश के अगेंस्ट में, तो एक बढ़िया चॉइस, वीसी की भी एक बढ़िया चॉइस रहेगी। इसके बाद देखिए रोवमैन पॉवेल, बैटिंग ऑर्डर नीचे हो जाता है और हार्ड हिटिंग में ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं और इंडिया के जो बॉलर्स हैं एक्सपीरियंस बॉलर हैं, तो मेरे ख्याल से हो सकता है कि ज़्यादा इनको हिटिंग ना करने दे। उस कंडीशन में मेरे ख्याल को लगता है कि ये है ना आपकी टीम में एक रिस्क की पिक रहने वाली है। पाकिस्तान के अगेंस्ट में बिल्कुल फ्लॉप रहे थे, बांग्लादेश के अगेंस्ट में दो मैच में 41 47 करवा के दिया था और अभी बांग्लादेश के अगेंस्ट में जो मैच हुए थे वहां पर भी बिल्कुल फ्लॉप रहे थे। तो फॉर्म भी डिपेंड करता है, फॉर्म भी इतना अच्छा नहीं चल रहा है।
इसका लेकिन टी ट्वेंटी के बड़े प्लेयर हैं, हार्ड हिटिंग कर लेते हैं फिनिशिंग के रूम में। इसके बाद देखिए अकील हुसैन थोड़ा बहुत बैटिंग बैकअप भी अब देने लगे हैं और विकेट टेकिंग बॉलर है, सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगा तो जरूर से ट्राई कर लीजिएगा वेस्ट इंडीज अगर। इसके बाद रोमारियो शेफर्ड, इनका भी बैटिंग बैकअप रहता है। इनके मोस्ट ऑफ द प्लेयर्स का बैटिंग आना कंफर्म है, क्योंकि ये टीम है most of the time all out होती है और सबसे ज़्यादा ऑल आउट ऑल आउट होने का रिकॉर्ड भी बना देगी शायद। रोमारियो शेफर्ड डेथ में बॉलिंग डालते हुए भी आपको दिख जाएंगे, इंपॉर्टेंट रहेंगे। नीचे कीमो पोल है, ट्राई करना है तो फर्स्ट इनिंग बॉलिंग करता है तब ट्राई कर कीजिएगा दोस्तों। और अभी जो मैच खेले थे बांग्लादेश के अगेंस्ट में, वहाँ पे इनसे बॉलिंग नहीं करवाया गया था, पता नहीं क्या रीजन था, वहाँ पे स्पिनर्स को ज़्यादा मदद था इसीलिए नहीं करवाया शायद, क्योंकि देखिए ऊपर रोमारियो शेफर्ड के भी एक दो मैचेज में आवर्स कम हुए थे भाई स्टार्टिंग के मैचेज में, ठीक है। इसके बाद देखिए अल्जारी जोसेफ हैं, मेरे ख्याल से आप अपनी टीम में रख के चलो, एक विकेट टेकिंग बॉलर है और ओडीआई के 47 मैच में 77 विकेट निकाल चुके हैं। इसके बाद देखिए गुडाकेश मोटी जबरदस्त परफॉर्म दिखा के आ रहे हैं बांग्लादेश के अगेंस्ट में, दो तीन मैच में छह विकेट निकाल के दिए थे, जिसमें लास्ट वाले मैच में इनके चार विकेट थे। और अगर आपको ट्राई करना है तो सेकंड इनिंग में अगर बॉलिंग करता है ये टीम तब आप ट्राई कर सकते हो, क्योंकि हो सकता है कि ये टीम है ना एक अनएक्सेप्टेड टीम है बिल्कुल। हो सकता है ये टीम अगर 300 रन का स्कोर कर दे तो इंडिया के बल्लेबाजों को फिर हिटिंग करने जाना पड़ेगा, वहां पे गुडाकेश मोटी आपको लिए हो सकता है कि दो विकेट निकाल के दे दे, तो एज ए ट्रम्प कार्ड आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। पावर प्ले में मेरे ख्याल से देखिए अकील हुसैन भी बॉलिंग डालने आ जाते हैं और अल्जारी जोसेफ, और या फिर हो सकता है रोमारियो शेफर्ड और अल्जारी जोसेफ आपको डालते हुए मिल सकते हैं, कीमो पॉल भी डाल सकते हैं, लेकिन डेथ में देखिए Alzarri Joseph, Keemo Paul, Romario Shepherd आपको बॉलिंग डालते हुए मिल जाएंगे। बेंचेज में ये और कुछ प्लेयर्स हैं जिसमें जैडन सील्स एक विकेट टेकिंग बॉलर है, अगर इनको खिलाते हैं तो आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और नीचे हेड एंड वाल्स के चांसेस बहुत कम लग रहे हैं, 20 मैच में 26 विकेट इन्होंने अभी तक अपने करियर में निकाल के दिए। ये तो होगा दोनों टीमों की तरफ से प्लेयर वाइज एनालिसिस। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अपने स्मॉल लीग के टीम का। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन देखें दोस्तों, यहाँ पे देखिए इन दोनों में से एक प्लेयर आपको खेलता हुआ मिलेगा। शाई होप मैंने अपनी टीम में रखा है, वेस्ट इंडीज की तरफ से सबसे कंसिस्टेंट परफॉर्मर लॉन्गर फॉर्मेट का, और इनका ओवरऑल रिकॉर्ड देखो तो 51 का इनका बैटिंग एवरेज अपनी टीम में कवर किया हुआ है। यहाँ पे आप कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। नीचे ईशान किशन को मैंने रखा हुआ है, जिनका फॉर्म देखिए जो विदेशी पिचेज हैं, जो तेज पिचेज होती हैं, वहाँ पर इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। जैसे इंग्लैंड के अगेंस्ट में स्ट्रगल कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर मैं अच्छी उम्मीद करूँगा इनसे बैटिंग की, और एक बढ़िया चॉइस आपकी टीम में रहेंगे। जीएल में एक आधी टीमों में वीसी ट्राई कर सकते हो। बैटिंग सेक्शन में देखिए Shikhar Dhawan most of the time consistent रहते हैं, लेकिन यहाँ पे स्ट्रगल किया था, बहुत दिनों बाद टच में नजर आए थे क्रिकेट के, क्योंकि पहले आईपीएल में आईपीएल ही खेला हुआ था, उसके बाद से ज़्यादा क्रिकेट खेला नहीं था, तो उस कंडीशन में थोड़ा सा स्ट्रगल किया था इंग्लैंड में जब मैचेस हो रहे थे तब, लेकिन अभी आप मान के चल सकते हो कि यहाँ पे थोड़ा बहुत इनका प्रैक्टिस भी बढ़ गया है, मैचेस भी खेल लें, तो एक बढ़िया चॉइस आप ओवरऑल आपकी टीम में रहेगी। हालांकि 56 का इनका अभी तक सिलेक्शन परसेंटेज है।
निकोलस पूरन बॉलिंग भी डालने लग रहे हैं तो कैप्टन वाइस कैप्टन की बड़ी आप करेंगे। नीचे मैंने सूर्य कुमार यादव, जो कि इंडिया की तरफ से हालिया दिनों में देखो तो सबसे कंसिस्टेंट परफॉर्मर और सबसे बड़ा परफॉर्मेंस हालिया दिनों में यही है, तो इनको कवर किया हुआ है। इसके बाद देखिए हार्दिक पांड्या और यहाँ पे देखिए सूर्य कुमार यादव, फिर ऋषभ पंत, ये तीन प्लेयर्स चल रहे हैं। तो हार्दिक पांड्या पंत खेलेंगे नहीं तो आप सूर्य कुमार यादव इस टीम की तरफ से, इंडिया की टीम की तरफ से सबसे बड़ा कंसिस्टेंट परफॉर्मर है। यहाँ पे समरा ब्रुक्स पे मैंने ट्रस्ट किया है, ये लॉन्गर फॉर्मेट में मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा परफॉर्म करके देते हैं, हड़बड़ाहट में नहीं रहते और हिटिंग के चक्कर में नहीं रहते, टिक के बैटिंग करते हैं, कंसिस्टेंट है, तभी मैंने ट्राई किया। यहाँ पे देखिए दीपक हुड्डा खेलते हैं तो एक बढ़िया चॉइस आपकी टीम में रहेंगे। श्रेयस अय्यर पे एज ए ट्रम्प कार्ड आप श्रेयस अय्यर को यूज कर ट्राई कर सकते हो भाई, ठीक है, क्योंकि ये जब टिकते हैं तो लंबा स्कोर करते हैं। ब्रेंडन किंग का फॉर्म अच्छा नहीं चला है, रमर रोवमैन पॉवेल हैं जो कि देखिए टी ट्वेंटी के बड़े प्लेयर हैं, लेकिन यहाँ पे टिक के बैटिंग इतना अच्छा नहीं कर पाते हैं। नीचे चल के मैंने यहाँ पे शुभमन गिल को अभी के लिए तो कवर नहीं किया, लेकिन एज ट्रम्प कार्ड अगर आप यूज करना चाहते हो शुभमन गिल और श्रेयस अय्यर दोनों में से किसी एक को आप ट्राई कर सकते हो, या फिर चाहो तो दोनों को भी ट्राई कर सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करेगा। अभी के लिए ऑलराउंड सेक्शन में देखिए रविंद्र जडेजा और जसन होल्डर दो प्लेयर्स हैं, मैंने रविंद्र जडेजा को अपनी टीम में ट्राई कर लिया, यहाँ पे जसन होल्डर रखा है। नीचे और कोई बढ़िया चॉइस मेरे को नहीं लग रहा है, आप चाहें तो यहाँ पे रोमारियो शेफर्ड और काइल मेयर्स को भी अपनी टीम में रख सकते हो। इसके बाद बॉलिंग सेक्शन में यूजी चहल ट्राई किया है, शार्दुल ठाकुर है और नीचे चल के मैंने आवेश खान, आवेश खान नहीं खेलेंगे तो मोहम्मद सिराज खेलेंगे, मोहम्मद सिराज नहीं खेलेंगे तो फिर प्रसिद्ध कृष्णा खेलेंगे, ठीक है। लेकिन मैं अभी के लिए आवेश खान को ट्राई करूं, आप प्रसिद्ध कृष्णा अगर खेल जाते हैं तो इनके साथ जाओगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर पोजीशन रहेगी। अकील हुसैन सेकंड इनिंग में बॉलिंग करेगा तब आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। और जेडन सील्स मेरे को चांसेस कम लग रहे हैं, अगर खेल जाते हैं तो विकेट टेकिंग बॉलर है, एक आधी जेल में जरूर से कवर कर लीजिएगा। तो अभी के लिए जो टीम प्रीव्यू है वो देखें। उससे पहले दोस्तों अगर आपने कुबेरा ऐप पे साइन अप नहीं किया तो देखिए सिंगल प्लेयर फैंटेसी खेल सकते हो, जैसे आयरलैंड न्यूजीलैंड वाला मैच है, जैसे इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने क्लासिक डुओ क्वांटो तीन ऑप्शन दिखेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो दोस्तों डुओ पे, तो दोस्तों देखिए डुओ पे क्लिक करोगे तो पांच ऑप्शन आपके सामने दिखेंगे। यहाँ पे कर्टिस कैंपर है, मिचेल सेंटनर और यहाँ पे देखिए Martin Guptill, Lockie Ferguson, Glenn Phillips. इनमें से आपको लगता है कि सबसे ज़्यादा पॉइंट है वो लोकी फर्गसन देंगे और आपने लोकी फर्गसन ट्राई कर लिया, आपके सामने वाले ने सामने एक प्लेयर्स मिलेगा सिर्फ, जो हो सकता है आगे वाला देखिए यहाँ पे मार्टिन गुप्टिल को ट्राई कर सकता है। और लोकी फर्गसन अगर मान लीजिए कि 25 पॉइंट दे देता है और मार्टिन गुप्टिल 24 पॉइंट देते हैं तो आप यहाँ पे वन साइडेड विन कर जाओगे। तो एक प्लेयर पर रिस्क लेना है, विनिंग के आपके पूरे चांसेस रहेंगे दोस्तों। लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल के रखा है कुबेरा ऐप का, जाके डाउनलोड करके साइनअप करके खेलना स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए टीम प्रीव्यू देख लेते हैं। तो मेरा कैप्टन अभी के लिए शिखर धवन, वाइस कैप्टन मैंने युजवेंद्र चहल को ट्राई किया है।
क्यों किया है? क्योंकि देखिए हो सकता है कि फर्स्ट इनिंग बैटिंग करते हुए इंडिया है अच्छा स्कोर करेगा और Dhawan most of the time consistent रहते हैं, तो इस पर मैं ट्रस्ट करके चला हूँ। और सेकंड इनिंग में जब रन प्रेशर रहेगा तो यहाँ पे हिटिंग के चक्कर में रहेंगे वेस्ट इंडीज के बैट्समैन, तो अच्छे खासे विकेट युजवेंद्र चहल निकाल के दे सकता है, जिनका फॉर्म भी आपने देखा होगा हर टाइम अच्छा परफॉर्म करके देते हैं। इंग्लैंड जैसी पिचेज पे जहाँ पे स्पिनर्स को मदद नहीं रहता वहाँ पर भी तीन तीन दो दो विकेट हर मैच में निकाल के आ रहे हैं, ठीक है, इसीलिए ट्राई किया। अदरवाइज आपके लिए जो बढ़िया चॉइस रहेंगे वीसी की वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो तीन प्लेयर्स हैं ये आपके लिए बढ़िया चॉइस है। साई होप सबसे बड़ा कंसिस्टेंट परफॉर्मर वेस्ट इंडीज की तरफ से, निकोलस पूरन बैटिंग प्लस अब बॉलिंग भी डालने लगे हैं, और जसन होल्डर बैटिंग और बॉलिंग दोनों ये देंगे। तो ये आपके लिए वीसी की और कैप्टनसी की बढ़िया चॉइस है, इनके साथ जा सकते हो। लेकिन मैं यहाँ पे फेवरेट थोड़ा सा इंडिया को मान के चल रहा हूँ। अदरवाइज देखिए इंडिया के पास है ना प्लेयर्स, जो मेन प्लेयर्स हैं वो नहीं खेल रहे इतने ज़्यादा, लेकिन फिर भी इंडिया ही फेवरेट रहेगा क्योंकि वेस्ट इंडीज एक अनएक्सेप्टेड टीम है जो सौ रन पे ऑल आउट हो सकता है और जो चार सौ भी बना सकते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए टीम अपना ये है दोस्तों, फाइनल टीम आपको मिल जाएगा टेलीग्राम में, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, जाके ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, टीम बनाने में हेल्प मिली हो तो अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा और कमेंट कीजिएगा दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।